नमस्ते, मेरा नाम सचिन है और शेरेज वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूँ तो मैं अब ही आया हूँ लवेंडर विला जो कलंगुट के और कांदुलिम के बीच में एक बहुती खुबसूरत और शान्थ जगह पे बनाया हुआ एक विला है जिसका नाम है लवेंडर विला और इसके बारे में मैं आपको और ज़्यादा बताने और दिखाने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका जो रेंट है पर डे का वो है एक लाख रूप है लेकिन इसका एक लाख रूप है तो आफकोस बहुत ज़्यादा होता है लेकिन जब यह आप प्रॉपर् यह जो विला है इसकी capacity है 22 लोगों की लेकिन up to 30 लोग यहाँ पे रह सकते हैं इनका area बहुत बड़ा है मतलब बंगलो है प्लस पूल है लेकिन बहुत सारी खाली जगा है तो अगर शादी करनी है बड़े का celebration करना है या और कोई बड़ी party करनी है या कुछ भी seminar करना है कुछ तो आप यहाँ पे बहुत ही आराम से कर सकते हो यहाँ पे सारी चीज़े बहुत ही easily आपको available हो जाएगी इवन car parking का भी कोई issue नहीं है और ना ही कोई दुसरे यहाँ पे problems आने के chances है तो चलिए मेरे साथ मैं आपको दिखाता हूँ यह beautiful सा lavender villa तो जैसे कि आप यह देख रहे पूर्तुगी स्टाइल में तो इनकी काफी सारी properties है लेकिन यहाँ पे यह property है तो हम यहाँ पे अभी आए हैं तो यह जो है यह main door है और जैसे कि आप देख रहे हो तो वाव यह decoration है पूरा यह actually hall है यह आप देख सकते हो कितने खुबसूरती से बनाया गया है पूरा यह बाहर आपको swimming pool दिखाए देगा यह जो पूरा जो एरिया है यह पूरा मतलब जब आप यह मिला आप रेंड पे लेते हो तो यह पूरा का पूरा आपका ही हो जाता है पूरे 24 गंटे के लिए 24 गंटे के लिए मतलब पूरा एक दिन आप यहाँ पे enjoy कर सकते हो तो यह रहा पहला bedroom इसका वाश्रूम भी आपको दिखाना चाहूंगा यह वाश्रूम इसका देखें और यह रहा इसका बालकनी बालकनी भी काफी beautiful इन्होंने बनाया है सारे बालकनी बहुत ही बढ़िया है देखिए यह बाहर इस तरह से इन्होंने बहुत खुपसूरती से बनाया है यह रहा पूल यह मेरे फ्रेंड और लेड़ी इसमें नहा रहे हैं आप देख सकते हो और यह रहा डाइनिंग टेप और यह एक्चली ऊपर भी कुछ बेडरूम है मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा तो आप देख सकते हो यह रहा दूसरा बेडरूम कैसा लग रहा है आपको वीव इसका मास लग रहा है आप देख सकते हो तो सारे जो बेडरूम है वो बहुत ही बड़िया तरीके से बनाये हैं और जब भी आप माल लो आप यहाँ पर इस विला का जो इन से मैंने जब बात किया था मैं उसके बारे में बताऊंगा पहले आपको यह दिखाऊंगा तो यह है किचिन तो माल लो अगर आपको खाना वगेर अगर खाना है बनाना है तो सारी चीज़ें यहां पर अविलिबल है आप चाहें तो कुछ एक्स्टा लेकी भी आ सकते हो बनाने के लिए और यह रहा आ आपके साथ अगर आपका कोई शेफ और आया है तो उसके लिए सोनी की जगा भी अंदर है और चले मैं आपको उपर लेके चलता हूं तो मैं आपसे यह कह रहा था कि यह जो प्रॉपर्टी है तो यहां पे 22 लोगों के रहने का क्यापिसिटी है अप्टू 30 लोग रह सकते ह हैं और तीस लोग भी आराम से रह सकते हैं क्योंकि बहुत बड़ी प्रॉपर्टी है तो कोई इतना अच्छन वगरा कुछ होने का तो चांसेस है नहीं यह आप देख सकते हूं तो मान लोग अगर कोई बहुत बड़ा बड़े सेलिबरेशन करना हो जैसे डेस्टिनेशन वेडिंग होता है वैसे आजकल डेस्टिनेशन बड़े भी होते हैं डेस्टिनेशन सेलिबरेशन भी होते हैं बड़े पार्टी होती है काफी सारी चीज़े आजकल जहां पे हम ल यह मुझे लगता है उस हिसाब से यह बहुत ही बढ़िया है और मुझे लगता है कि शायद जब पूरा एक अगर गुरूप आता है और अगर आपको पूरा कमफर्ट चाहिए बहुत रिलाक्सेशन चाहिए तो आप बहुत ही अच्छे से यहाँ पे आप एंजॉय कर सकते हो तो यह है मेरा रूम मैं आज यहाँ पे रहूँगा और आप देख सकते हो आज का एक दिन मैं यहाँ पे रहूँगा काफी गर्मी है बाहर एक्चुली क्लाउडी वेदर है बट फिर भी बहुत गर्मी है तो यह रहा बात्रूम दिखिया एक बड़ा सा टब भी है और यह रहा खुबसूरत सा वीव यह जो सामने आपको दिखाए देर है वो वाइट कलर का वो है कलंगूट का चर्च जो डॉल्फिन सर्कल के पास है और इधर से अगर यहाँ पे जाओगे तो यह कांदुली मापको बहुत पास में पढ़ता है तो एक्चुली यह जो प्र लंगूट की बीच में है देखिए यह कंप्लीटली एक स्पैनिश स्टाइल में बनाया गया है और बहुत ही बढ़िया है बहुत ही मस्त है तो इस प्रॉपर्टी का नाम है लेवेंडर विला और इनकी बहुत सारी प्रॉपर्टीज है सब जगा पे गोवा में उनकी काफी है यह अगर 10 लोग आएंगे तो भी मैं लिकिन फिर वी मैंने सोचा कि चलो एक बार कोशिश करते हैं एक बाद देखते हैं क्या रहता है कैसी फील होता है तो मुझे बहुत बढ़िया लग रहा है अभी और क्या होता है जब इस तरह से इसी प्रॉपर्टीज में आप आते हो तो आपका बिल्कुल भी कहीं जाने का मन नहीं करता है ऐसा लगता है कि बस यहीं प का फर्क है जैसे यह साइड में आप देख सकते हो इधर यह माउंटन का विव है और इधर जो है यह पूल सामने पूरा कलंगुट का विव आपको दिखाई देगा तो आप ज़रूर यहां पे आने का प्लान बनाईए वहां में जब भी आओगे एंजॉय कीजिए तो मिलत है बाद में थैंक यू